Role of teacher in intellectual development. अब एक टीचर जो है वो किस तरह से ऐसी टीचिंग कर सकती है जिससे बच्चों की Intellectual Development जो है वो बेहतरीन तरीके से हो सकती है। सो, टीचर का सबसे पहला जो एक एलिमेंट है वो स्कैफोल्डिंग का है। स्कैफोल्डिंग क्या है? इसमें जो बच्चे हैं जब आप उनको आ, किसी एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व होते हैं, पहले टीचर बोर्ड पे एक क्वेश्चन फॉर एग्जांपल करके दिखाती है, जैसे एडिशन का कॉन्सेप्ट है, तो अब एडिशन का कॉन्सेप्ट जब बच्चों को समझाया जाएगा तो फिर आप उनसो उनको एवरीडे एग्जांपल से बताएं, टू एप्पल्स को प्लस करें तो क्या है, टू ऑरेंजेस और टू एप्पल्स प्लस करें तो फिर क्या रिज़ल्ट होगा, अगर टू प्लस टू करें तो क्या रिज़ल्ट है, अगर टू एप्पल्स और टू ऑरेंजेस को प्लस करें तो क्या रिज़ल्ट सेम आएगा। तो बच्चे सोचेंगे कि ऑरेंजेस और एप्पल्स किस तरह से प्लस किए जा सकते हैं, लेकिन चूँकि उनके साथ टू का डिजिट है और ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन आप उनको सिखा रहे हैं, तो बच्चे जो हैं इस तरह की डिफरेंसेस और उनको उनको समझ आ गई कि वैसे तो ऑरेंज और एप्पल जो हैं एक ग्रुप से नहीं है, लेकिन चूँकि फ्रूट है और एक ग्रुप है और चूँकि हम टू और टू को प्लस कर रहे हैं तो चाहे एप्पल हो, ऑरेंज हो या कोई और आइटम हो, तो उनको हम जब कैलकुलेट करते हैं तो एडिशन करते हुए हमें उसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा, two plus two is equal four ही होगा। इस तरह से जब बच्चे जो हैं आप उनको आपने एग्जाम्पल से सिखाया, आप बच्चों से कहें कि अब मैं एग्ज़ाम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लिख रही हूँ होमवर्क के लिए, आप में से जो है जिन्होंने भी हमने सीखा है वो मुझे उसको जो है क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाए। तो जब बच्चे सॉल्व करते हैं तो कुछ कुछ मिस्टेक्स करते हैं, टीचर उन मिस्टेक्स को जो है वो ओवरकम करना बच्चों को सिखाती है और बेसिकली डायरेक्ट आंसर नहीं बताएगी, बल्कि उस क्वेश्चन को कहाँ पे गलती वो कर रहे हैं उस गलती को पिन पॉइंट करेगी, लेकिन आंसर नहीं करेगी या उसको सवाल को हल करके नहीं बताएगी। तो स्कैफोल्डिंग का मतलब ये है कि जहाँ बच्चे किसी भी स्टेज पे जाके प्रॉब्लम का शिकार होते हैं, टीचर उस उनको गाइड करती है ताकि वो उस मुश्किल से निकल आएँ। ऐसे ही आपके पेरेंट्स हैं, जब शुरू में बच्चा साइकिल सीखता है तो वो कई बार गिरता है, तो पेरेंट्स उसको अप्रिशिएट करते हैं और उसको कहते हैं कि तुम इस तरीके से नहीं, इस तरीके से जो है इस साइकिल को सीखो। तो विगॉट्स्की ने दो कॉन्सेप्ट्स बताए थे, एक स्कैफोल्डिंग का और एक जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट का। स्कैफोल्डिंग ये थी कि जो आपसे एल्डर है, जो आपसे मेच्योर है, वो आपको गाइड करता है किसी भी स्किल को सीखने के लिए। स्कैफोल्डिंग का मतलब जो है वो ये था। उसके बाद उसने जो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट बताया कि हर इंसान के अंदर पोटेंशियल होता है किसी भी स्किल को सीखने के लिए, लेकिन वो ख़ुद अपनी आ, अपनी मदद से बाज़ औक़ात एक चीज़ को लर्न नहीं कर सकता अगर वो इतना इंटेलिजेंट नहीं है, तो उसको किसी की मदद की ज़रूरत पड़ती है। जब किसी की मदद स्कैफोल्डिंग आ जाती है तो वो अपने जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट जो है उसका मकसद हासिल कर लेता है और वो उस चीज़ को सीख जाता है। यानी उसके अंदर पोटेंशियल तो था, लेकिन उसको गाइडेंस चाहिए थी किसी की, जिस गाइडेंस के साथ जो है वो उसने उस चीज़ को लर्न कर लिया। तो ये दो कॉन्सेप्ट्स जो हैं विगॉट्स्की ने बताए।
कि टीचर को स्कैफोल्डिंग भी करनी चाहिए और बच्चे के जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट के लिए उसको उसकी हेल्प करनी चाहिए। तो ये Intellectual Development का एक उसका काम है। जैसे बिल्डिंग ऑब्जेक्ट्स विद ब्लॉक्स है, प्रीटेंड प्ले है, बच्चे को कहें तुम ज़रा आज वो फ़लाँ जो ड्रामा है उसमें एक कैरेक्टर है, ज़रा वो तो बन के दिखाओ। कार्टून्स हैं तो उसमें जो है पिंक पैंथर है, ज़रा उसकी तरह चल के दिखाओ। तो प्रिटेंड प्ले ये है कि बच्चे मेमोराइज़ करते हैं उस कैरेक्टर को, ऑब्ज़र्व करते हैं बड़े गौर से और फिर उसके बाद उसी तरह से आपको करके दिखाते हैं, एग्जैक्ट आवाज़ निकाल के दिखाते हैं, चल के दिखाते हैं। तो ये बड़ी अच्छी एक्टिविटी है। सोशल प्ले एंड लोकोमोटर्स है, playing tag in which children run after each other, यानी जैसे एक जैसे एक म्यूज़िक म्यूज़िकल चेयर भी आपने देखा होगा, उसमें भी इंटेलिजेंटली आपने मूव करना है। उसमें भी बच्चे देख लेते हैं कि कितने ड्यूरेशन के बाद वो म्यूज़िक बंद होता है, नोटिस करते हैं, ब्लाइंडली नहीं उसको खेलते। तो इस तरह छोटी छोटी जो ये ड्रामाज हैं इसमें चूँकि बच्चों ने इमेजिन करना है, उन्होंने मेमोराइज़ करना है उस कैरेक्टर को। अगर आपने एक स्टोरी सुनाई है तो उसके बाद आप उनको कहेंगे इन कैरेक्टर्स को ज़रा याद करें, उसी की तरह ज़रा अपने आप को बना के या चला के या बोल के दिखाएं। तो ये सारे प्लेस जो हैं ये उनकी Intellectual Development के लिए टीचर अरेंज कर सकती है। रोल प्लेइंग भी बड़ी अच्छी एक एक्टिविटी है जिसमें बच्चे मुख्तलिफ़ कैरेक्टर्स को रोल प्ले करते हैं। दो शॉपकीपर्स बन के एक एक कस्टमर बन सकता है, एक शॉपकीपर बन सकता है, आपस में वो डायलाग जो है वो डिलीवर करते हैं। उस डायलाग डिलीवरी से जो है वो पता चलता है कि कितनी ऑब्जर्वेशन इनकी अच्छी है। तो उसके बाद children learning experiences should include a variety of opportunities including both in class and out of class activities to facilitate the process of cognitive change. तो एवरीडे लाइफ से जब आप एग्जांपल्स दे के बच्चों को समझाते हैं तो बच्चों के एक्सपीरियंसेस सिर्फ क्लास के लिए नहीं होते, बल्कि वो अपनी इस सीखी हुई इन्फॉर्मेशन को अपनी सारी ज़िंदगी मुख्तलिफ़ शोबों में जाके इस्तेमाल कर सकते हैं।